गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं lesson-15 जो कि The Glorious Whitewasher. इसका पार्ट वन part-3 हमने देख लिया है। पार्ट वन part-3 में हमने इसके जितने भी रीडिंग, रीडिंग से रिलेटेड जितनी भी सारी चीज़ें थी, पूरे बुक की रीडिंग हमने काफ़ी अच्छे से किया था, राइट। तो अब हमें क्या देखना है, इसके रीडिंग कंप्रीहेंशन को देखना है, राइट। तो आपको करना क्या है, ये जो वर्ड मीनिंग यहाँ पे लिखा हुआ है, ये सभी वर्ड मीनिंग को पहले जहाँ वर्ड मीनिंग आप लिख चुके हैं वहाँ पे ये सभी वर्ड मीनिंग को आपको लिखना है और आप डिक्शनरी यूज कर सकते हैं इसके वर्ड्स को जानने के लिए। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, reading comprehension answer the following question. आशा करता हूँ कि आपको पीडीएफ के माध्यम से इसके नोट्स मिले, मिल गए होंगे। अब यहाँ बी से देखते हैं हम लोग, बी से टिक और क्रॉस करना है। ये जो स्टेटमेंट दिया हुआ है ये सभी स्टेटमेंट को पढ़ते जाना है और हमें क्या करना है, टिक और क्रॉस करना है, राइट, सही और गलत। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Tom wanted to whitewash the wall. Tom चाहता था, आ, क्या टॉम चाहता था दीवार को पेंट करना? बिल्कुल नहीं चाहता था, है ना। तो ये गलत होगा, ठीक है, क्योंकि वो चाहता तो वो, वो किसी को करने ही नहीं देता, है ना। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है, राइट। तो चलिए अब दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं। Tom wanted to play with his friend. Tom up, Tom खेलना चाहता था उन लोगों के साथ में, बिल्कुल ये सही बात है, इसीलिए तो वो भीड़ जुटाया था, राइट। अब चलिए यहाँ पे Jim helped him to wash, whitewash the wall. Jim ने क्या उसकी मदद करी? बिल्कुल नहीं, जिम ने मदद नहीं किया। जिम एट द एप्पल, बिल्कुल नहीं, एप्पल कौन खाया था? टॉम खाया था, ना कि जिम खाया था, है ना। Jim at the temple, Jim नहीं, टॉम खाया था, ठीक है। अब चलिए, अब आगे देखते हैं, रॉन्ग है। अब आगे देखिए यहाँ पे, बिल्ली, Billy Fisher had a kite. क्या बेली फिशर एक काइट, एक Billy Fisher had a kite, kite था? तो अब चलिए ये क्या होगा, बिल्कुल सही है, है ना, उसके पास काइट था। अब आगे देखिए यहाँ पे question number six, Ben had a short toy. Ben के पास एक शोर टॉय था, तो बिल्कुल नहीं, उसके पास शोर टॉय नहीं था। Eight six number cross. Seven number क्या होगा, the fence and tree coats of whitewashes, right. तो बिल्कुल ये सही बात है, ठीक। अब चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे क्या करना है कि pick out the things collecting by Tom. Tom को क्या-क्या चीज़ मिला था, क्या-क्या चीज़ उसको कलेक्ट हुआ था, उसका क्या करना है, आपको लिस्ट बनाना है। Write them down and complete the puzzle. और ये पजल दिया हुआ है, यहाँ पे कुछ क्लू दिया हुआ है, यंग वन ऑफ फ्रॉग, यानी कि मेढक के लिए क्या चीज़ मिला था, है ना। अब यहाँ पे so you can see through it, जिससे आप इस पार से उस पार देख सकते हैं, ऐसा कोई चीज़ मिला था क्या जो पाँच ही लेटर का है? तो मुझे लगता है कि glass, G L A double S, एक दो तीन चार पाँच लेटर का, ठीक है। तो उसी तरह से टॉम को जो जो चीज़ मिला था उसको यहाँ पे कंप्लीट करना है इस पजल में, ठीक है। ये जो पजल दिया हुआ है यहाँ पे, तो देखो बेटा ये टी वन लिखा हुआ है, यहाँ पे टी वन लिखा हुआ है, तो ये किसके लिए वन लिखा है ना, जहाँ पे वन वन टू, देखो वन लिखा two three four five six seven eight nine, right, ऐसे लिखा हुआ है। तो आपको ये समझना है कि पहला वाला जो वर्ड स्टार्ट होगा, ये वन वन जहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये पहला वाला जो स्टार्ट होगा वो कौन से वर्ड से स्टार्ट होगा, टी से स्टार्ट होगा, ये जो टी से, ठीक है। वन और टी यानी कि किससे स्टार्ट होगा, टी से। और कितने लेटर का है जी, कितने लेटर का है, सेवन लेटर। अब लेटर क्या होता है ये भी बता रहा हूँ। जैसे मैं लिखता हूँ क्या, एप्पल लिखता हूँ, A double P L E, apple कितने लेटर का है, पाँच लेटर का, एक दो तीन चार पाँच लेटर, वही है लेटर, ठीक है। तो ये, ये जो पहला का आंसर होगा, ये जो young, young one of frog, frog है ना, तो इसका जो स्पेलिंग होगा वो ये यहाँ से स्टार्ट होगा, यानी कि इसमें चलेगा, और स्टार्ट किस चीज़ से होगा, टी से स्टार्ट होगा। उसका वर्ड किससे स्टार्ट होगा, टी से। तो चलो मैं यहाँ पे बताते जाता हूँ आपको क्या करना है, उसी तरह से आपको उसको मेंशन कर, करते जाना है। तो देखो आ, उसको क्या मिला था, आप वहाँ पे ढूंढोगे तो आपको मिल जाएगा क्या, टैडपोल, है ना। तो टी इसमें लिख देना ए, फिर लिखना इसमें डी, फिर क्या लिखना पी ओ एल ई, ये हो गया, ठीक है। इस तरह से आपको लिख देना है, ठीक। अब उसी तरह से देखो आप दूसरा में लिखो you can see through it, जिससे आर पार देखा जा सकता है, देख सके, तो उसको क्या लिखते थे हम लोग, ग्लास, क्या लिखते थे, ग्लास। तो देखो जी टू लिखा हुआ है, तो जी से स्टार्ट है, है ना, तो G L A double S, है ना। घबराना नहीं है, नीचे, नीचे के लिए नहीं घबराना, नीचे हो सकता है इसका आएगा, ठीक है, एस सेवन का, तो आपको बस अपने आप से मतलब रखना है, ठीक है। ये हो गया। अब आगे देखो क्या लिखा हुआ है कि a musical instrument, a musical instrument यानी कि तीसरे नंबर पे देखिए क्या लिखा हुआ है। अब ध्यान से देखो, तीसरे नंबर पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। ये दो एच थ्री लिखा है ना, ठीक। तो एच थ्री कैसे जाएगा, कुछ इस तरह से जाएगा, ठीक है, कुछ यहाँ से यहाँ तक जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ एच ए, ठीक है, एच ए आर तो है ही आर, फिर पी ए, ठीक है, इस तरह से होगा, ठीक। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पता चला, ठीक है, चार ही, चार ही लेटर का था, ठीक है।
H A R P यहीं तक आएगा, ठीक है, एच ए आर और ये पी, ठीक है, ए पी, ठीक है, एच ए, ये आर तो रहेगा ही क्योंकि इसको नहीं हटाना, पी, ठीक है, ये हो गया। और जी एल ए तो इसका था जी, ये ए डबल एस अभी अभी लिखे थे ना, इसका था, ठीक है, तो ये हो गया। आ, मैं यहाँ पे अब बताते जा रहा हूँ आपको, आपको उसको देखते जाना है, ठीक है। चलिए तो अब आगे देखते हैं यहाँ पे और, और आगे क्या लिखा हुआ है, देखो फोर में it was a dead, it was a dead. तो देखो फोर में, अब फोर कहाँ लिखा हुआ है, देखो फोर यहाँ पे है, आर पे, राइट। तो आर पे अब कितने लेटर का होगा, कितने लेटर का होगा, यहाँ पे देखो कितने लेटर का वो दिया हुआ है, है ना, it was a dead, कितने लेटर का, थ्री लेटर का, कितने लेटर का, थ्री लेटर का। तो चलो तो क्या होगा, R A R A T rat, क्या होगा, आर ए टी रैट, तीन लेटर का। देखो ये इसका ऐसे जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब पांचवें लेटर का देखते हैं, not the orange but the, not the orange, क्या था, not the orange but the, चार फोर लेटर का होगा, ठीक है। तो चलिए किसको देख रहे हैं हम लोग, पांचवें नंबर पे, पांचवें नंबर पे कहाँ है, ये है, पी से स्टार्ट है, तो P double E L, peel मतलब छिलका, याद आया, ठीक है, ये था वहीं पे बुक पे ही, ठीक है। पांचवा नंबर हो गया। अब छठवें नंबर पे विंडो, राइट, छठवें नंबर पे क्या है, विंडो है, तो F R F R A M E frame, ठीक है, F R A M E window frame, ठीक है, ये हो गया। अब सातवें नंबर पे क्या आएगा, it was a tin, it was a tin, ठीक है, सेवन लेटर का है, ठीक है, तो क्या होगा, शोल्डर्स, ठीक है। तो आ, कौन से नंबर को देख रहे थे हम लोग, it was a tin, सातवें नंबर, सातवें नंबर को तो देखेंगे, सातवें नंबर को यहाँ पे, तो S O L D D है ना, आई ई आर, ठीक है, ये हो गया, ठीक। तो इसको करना आप, तो पहले से अगर आप यहाँ पे जैसे पी डबल ई एल ऐसे फिलअप था तो आपको घबराना नहीं है, S O L D I E को यहीं रहने देना और ये क्या हो जाएगा, आर, ठीक है, इस तरह से, ठीक। तो आप लेटर काउंट करोगे तो देखो one two three four five six seven, R तक सेवन हो रहा है, ठीक है, ये हो गया। अब चलो, अगर आप नहीं लिख पा रहे होगे तो वीडियो को रोक करके लिख लेना, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एट पे क्या लिखा हुआ है, सम डॉग्स हैव it, ठीक है, सम डॉग्स हैव it. तो एट नंबर पे क्या लिखेंगे, C O L L A R, ठीक है, C O L L A R, collar, ठीक, ये हो गया पूरा कंप्लीट। अब चलिए अब नाइन में देखते हैं, नाइन में क्या करना है, he got twelve of eight, he got twelve of eight. तो नाइन में करेंगे हम लोग क्या, मार्बल, एम ए आर, क्योंकि बारह ठो मार्बल लास्ट लास्ट में मिल गया था, बी एल ई एस मार्बल्स, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट इसका क्या, पजल सॉल्व किया हमने, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि मैच कराना है कॉलम ए को कॉलम बी से, ठीक है, कॉलम ए को कॉलम बी से, है ना। इसका इसमें जो दिया हुआ है इसका ठीक अपोजिट, जैसे लाइक मतलब होता है पसंद करना, तो ना पसंद क्या होगा, डिसलाइक, ठीक है। तो लाइक का क्या होगा, डिसलाइक होगा। तो याद रखना टेबल कैसे बनाना, लाइक के ठीक सामने उसका लिखना यहाँ पे डिसलाइक, ऐसा नहीं कि ऐसे ऐसे लाइन खींच के नहीं बनाना आप उसको, ठीक है। अब हो गया हैप्पीनेस मतलब होता है खुशी, हैप्पीनेस मतलब क्या होता है, खुशी, तो क्या होगा उसका, सॉरो, क्या होगा, दुखी, ठीक है, सॉरो मतलब दुखी। अब चलिए आगे देखते हैं, रिमेंबर, रिमेंबर मतलब होता है याद, रिमेंबर मतलब याद रखना, तो याद रखना का क्या होगा, फॉर भूल जाना, है ना, याद रखना का भूल जाना, तो क्या होगा, फॉरगेट, फॉरगेट मतलब भूल जाना, ठीक है। तो रिमेंबर का क्या लिखेंगे, फॉरगेट के साथ में, ठीक है। नोटिस, नोटिस मतलब होता है ध्यान देना, तो नोटिस मतलब ध्यान देना, इसका मतलब नेगलेक्ट, नेगलेक्ट मतलब ध्यान नहीं देना, ठीक है। नोटिस मतलब ध्यान देना, नेगलेक्ट मतलब ध्यान नहीं देना, ठीक है। अब आगे देखते हैं, केयरफुल मतलब सावधान, ठीक है, और सावधान का क्या होगा, क्या, केयरलेस, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है केयरलेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये बन गया। अब चलते हैं हम लोग ग्रामर की ओर, ठीक है। ग्रामर में अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ध्यान से लिखा हुआ है कि make a list describing words occurring in the lesson, ठीक है, ठीक, ऑकरिंग इन the lesson, एक लिस्ट बनाना है, ठीक है, जो कि यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्या, N E double S add करके दिया हुआ है, एन ई डबल एस, ठीक है। आ, कुछ वर्ड मीनिंग जो होगा उस वर्ड मीनिंग को यहाँ पे आपको क्या करना है, लिखना है, ठीक है। देखना बहुत सारा वर्ड मीनिंग मैं भेजा हूँ ना, वही सब वर्ड मीनिंग पहले यहाँ पे लिख देना। बी में क्या करना है मैं ये बता दे रहा हूँ। बी में क्या करना है, ऐड, ऐड मतलब क्या होता है, जोड़ देना। जैसे मैं कहूँ कि जैसे हाँ क्या ऐड करना, ऐड मतलब होता है जोड़ देना। क्या जोड़ना है, नेस को जोड़ना है। क्या करना है, नेस को जोड़ना है। जैसे ग्लैड, ग्लैड में देखो जोड़ दिया है क्या, नेस को, तो क्या हो गया, ग्लैडनेस बन गया है, ठीक है। उसी तरह से ये हैप्पी, काइंड, पोलाइट, रिच और गुड में जोड़ देना है। तो कैसे करना है, H A double P Y plus N E double S लिख करके, एन ई डबल एस लिख करके, और फिर क्या लिख देना है यहाँ पे, हैप्पीनेस। तो H A double P I लिखना, ये वाई को हटा देना, ठीक है, I N E double S, happiness, कुछ ऐसे, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा है, काइंड, तो क्या लिखोगे, K I N D kind plus N E double S. उसके बाद यहाँ पे लिखना, देखो उधर जगह नहीं बन पा रहा इसलिए मैं नीचे लिख पा रहा हूँ, ठीक है। तो क्या लिखना, kindness, K I N D N E double S, kindness, ठीक है, ये हो गया। अब आगे देखो पोलाइट, तो P O L I T E polite अब plus ness, N E double S, तो पोलाइटनेस, ठीक है, पूरा पूरा कंप्लीट करके इसको लिख देना, ठीक है, पोलाइटनेस हो जाएगा। उसी तरह से अब आगे क्या है, जैसे गुड दिया है तो क्या होगा, गुडनेस हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अब आगे क्या लिखा हुआ है, क्या एल वाई आपको ऐड करना है, क्या चीज़ ऐड करना है, एल वाई। तो देखो यहाँ पे एल वाई ऐड किया है, ठीक है, देखो यहाँ पे एल वाई ऐड किया है, तो देखो पीसफुल और एक ठो और एल वाई ऐड कर दिया, तो क्या हो गया यहाँ पे, क्या बन गया है, पीसफुली। देखो P E A C E F U L, F U L तक यहाँ और एल वाई और जोड़ दिया तो पीसफुली। तो उसी तरह से आपको ये सब में क्या करना है, एल वाई एल वाई सबसे आखिरी में आपको जोड़ते जाना है, ठीक है, नया नया बना देना है, ठीक है। ये सी हो गया, ठीक। अब डी में क्या करना है, डी में अभ्यास के लिए दिया हुआ है कि लिखा हुआ है do you like drink milk, क्या आपको दूध पीना अच्छा लगता है, पसंद है, तो यस, यस I do, है ना, हाँ मुझे पसंद है। नो I don't, नहीं मुझे नहीं पसंद है। ये दोनों जवाब हो सकता है, किसी बच्चे का ये जवाब हो सकता है, किसी बच्चे का ये जवाब हो सकता है, तो दोनों चीज़ लिखना है। तो वही चीज़ आपको यहाँ पे कर, यहाँ पे बार बार रिपीट करना है। यहाँ पे आपको इसके आगे क्या लगाना है, लिसन टू म्यूजिक, ठीक है, ये लिया हुआ क्वेश्चन ऐसे मार्क लगा, कैसे बनाना क्वेश्चन है ये बता रहा हूँ। जैसे डू यू, ठीक, डू यू लाइक तक आपको लिखना है, ठीक है। Do you do you like to, do you like to listening to music, है ना, इस तरह से डू यू लाइक, एक मिनट मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, do you like listening to music, तो डू यू लाइक तक आपको क्या करना है, डू यू लाइक तक आपको क्या करना है, लिसनिंग टू म्यूजिक जोड़ देना है। डू यू लाइक लिखने के बाद लिसनिंग टू म्यूजिक, उसके बाद क्वेश्चन मार्क, और उसके बाद आपको जवाब देना है यस I do, और फिर उसके बाद नीचे में क्या करना है कि नो आई, जैसे यहाँ पे ये लिखा है ना वही चीज़ आपको फिर से लिखना है, लेकिन आपको क्वेश्चन बनाना है। क्वेश्चन किस तरह से बनाना है मैंने बता दिया कि सबसे पहले क्या लिखना है, डू you like, इतना तक तो लिखना है, इतना तक, ठीक है। उसके बाद ये जो लिसनिंग टू म्यूजिक है तो L I S T E N I N G listening to music, listening to music लिखने के बाद आपको क्वेश्चन मार्क भी देना है। क्वेश्चन मार्क ऐसे देने के बाद उसके बाद ये जो लिखा हुआ है yes I do no I don't, ये वाला लिखना है आपको वैसे ही। तो उसी तरह से आपको एक सेंटेंस यहाँ से बनेगा, एक यहाँ से बनेगा, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, ठीक है। तो इतने सारे बनेंगे। बस आपको करना क्या है कि इसके आगे आपको डू you like, ठीक है। फिर जैसे गोइंग टू पिकनिक, तो do you like going to picnic, इस तरह से, राइट। तो do you like eating sweet, do you like reading the newspaper, do you like singing song, do you like playing the football, इस तरह से आपको बना करके, और लास्ट में ये जो क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन मार्क देना ज़रूरी है। और हर समय आपको यही चीज़ लिखना है, यस I do और नीचे में नो I don't, ठीक है। ये हो गया, तो ये हो गया आपका। अब चलते हैं और आगे, इसमें एफ में क्या क्या लिखा हुआ है कि using the clues, using the clues in the box, है ना, कुछ बॉक्स में क्लू दिया होगा, राइट। तो उस क्लू को पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, make a sentence similar to one given in the example. तो ये जो यहाँ पे दिया हुआ है, ये क्लू दिया हुआ है यहाँ पे, उसको आपको पढ़ना है, ठीक है। और हमें क्या करना है, इसका बनाना है, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग ये एक मिनट पहले देख लेते हैं कि make a sentence similar to one give, जैसे ड्रिंक मिल्क टी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बना सकते हैं, आई, देखो उसी तरह से आपको आपको बना लेना है ये सब, ये ये सब सेंटेंस को भी। जैसे यहाँ पे ड्रिंक, तीन, तीन वर्ड दिया हुआ है, ड्रिंक मिल्क टी, ठीक है, तीन वर्ड दिया हुआ है, ठीक है। ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ड्रिंक मिल्क टी। तो आपको क्या क्या करना है, I like drinking milk but I don't like drinking tea, ठीक है, ठीक। तो उसी तरह से आपको क्या करना है, तीन वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है, सिंग, सिंग, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या लिया, क्या दिया हुआ है, सिंग ओल्ड फोक सॉन्ग। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, I like, है ना, I like, I like singing, है ना, I like singing, I like singing, right, old song, ठीक है। I like singing old song but I don't like folk song. इस तरह से आपको लिखते जाना है तो प्रत्येक के लिए, राइट। तो इसके लिए भी, और यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये तीन वर्ड, इसके लिए भी, इसके लिए भी आपको ये सब चीज़ें कवर करना है, राइट। तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग अब आगे चलते हैं, क्या लिखा हुआ है कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि हम्म, ठीक है, मुख्य रूप से हम लोग यहीं तक देखेंगे मुख्य रूप से, ठीक है। तो आपको यहीं तक कंप्लीट करके आपको भेजना है, राइट। तो आज का होमवर्क मैं आपको क्लियर कर देना हूँ। जिस तरह से हमने रीडिंग कंप्रीहेंशन को डिस्कस किया काफ़ी अच्छे से, वो सभी चीज़ों को आपको क्या करना है, आपको अपनी कॉपी में काफ़ी अच्छे से कंप्लीट करके आपको भेजना है, ताकि अगर मार्क्स आपका कितना है थर्टी है, अगर आप नहीं भेजेंगे तो मैं ज़ीरो चढ़ा दूंगा तो ये थर्टी का थर्टी रहेगा। अगर आप भेजते हैं मार्क्स आपका थर्टी है तो इसमें फाइव मार्क्स और ऐड होगा तो कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा, राइट। तो आपको ये चीज़ का ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी कॉपी ही आपका मार्क्स है और समय पे इसका टेस्ट मैं तुरंत कंडक्ट करने वाला हूँ, तो इसलिए आप बिल्कुल ध्यान से ये सारी चीज़ें पढ़ना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नई एनर्जी और एक नए लेसन के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.